हेलो फ्रेंट मैं बिर्जेस कुमार ओपिसियल यूटूब चैना गौर्णमेंट जोब्स फोर यू में आपको स्वागत हैं यह विडूब आउत्ती महत्पूर हैं और सरकारी नोकरी से सबंदित हैं सीधी भरती से सबंदित हैं रेगुलर बेसिस वे यानि सरकारी नोकरी के के लिए उनलाइन आवेदान आमंत्रित हैं और विविन विशे में आवेदान आमंत्रित किया गया है यह जो वेकंसी हैं टीचिंग पोजिशन के लिए हैं और 15 विशे में आवेदान आमंत्रित हैं इसलिए यह वीडियो थोगा सा बड़ा होगा हम बात करते हैं यह वेकंस के द्वारा वेवसाइट बनाया गया है वेवसाइट का नाम है govtjobs4u.org इस वेवसाइट पे यह नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड आप कर सकते हैं उस वेवसाइट पे नोटिफिकेशन आपको राता है आपको वीडियो देखने के ज्यादा जरूत नहीं पड़ेगी आप टेलिग्राम और वाटसब गुरूप का लिंक भी यूटूबर का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है आपकी इच्छा है तो आप जोईन हो सकते हैं हम बात करें यहां पर सिरियल नंबर दी गई है यहां पर नंबर एन कटगरी दी गई है और यहां पर सिरियल न में आवेदा नामन्त्रित हैं इसके अलावजिय उस्टेडी। टीचर एजूकेशन फिछकल एजूकेशन क secondary कासमीरी पलांट साइैंस और सिवचित सिविल इंजरिंग में आवेदा नामन्त्रित हैं हैं आप अपलाई करना चाते हैं तो यह बीरोह के लिए बहुत ती माश अब हम बात करते हैं कि online application form कब से फिल करना शुरू होगा तो date of available of online application form in availability of online application form 1 सितंबर 2013 से online application form फिल करना शुरू होगा और last date for submission of online application form with fees 21 सितंबर 2023 हैं और last date for submission of download copy of the application form along with enclosed documents 29 सितंबर 2013 तक हैं यहीं आपको application form और document जो आप अप्लोड करेंगे उसको डाउनलोड करके रख लेना हैं अब मैं बता रहा हूँ अप्लिकेशन सुल्ख के बारे में तो general EWS और OVC category के लिए 1500 रुप्य अप्लिकेशन सुल्ख हैं AC, ST, PWD category के लिए 750 रुप्य अप्लिकेशन सुल्ख हैं payment structure की बात करें तो L 14 का पद हैं और 7 CPC कमसार salary जो हैं 144,200 से लेकर 218,200 रुप्य पर मंथ salary हैं essential qualification की बात करें सभी पद के लिए जो qualification मांगा हुआ हैं EGC regulation 2018 qualification हैं इने EGC norms कमसार ही qualification इसमें दी गई हैं इसके लिए appendix second और appendix first जो EGC regulations हैं वो दी गई हैं उसी कमसार qualification है teacher education के लिए qualification में post graduate degree in science या मायत या social science या commerce या language में हैं और M8 होना चाहिए साथ में PhD और 10 साल का experience होना चाहिए information technology civil में भी PhD मांगा हुआ हैं और 10 साल का experience हैं इस तरह से या qualification दी गई है age limit में जो छूट हैं 5% consider किया जाएगा age limit में जो छूट हैं यहां पर terms and condition दी गई हैं तो general terms and condition application form fill करने से पहले एक बार जरूर पढ़ लें जिससे की application form fill करने में आने वाली problem को दूर कर सकें application form fill करने के लिए लिंक अभी open नहीं हुआ है एक तारिक से ही लिंक ओपन होगा इसके अलावा यहां पर बहुत सारे link दी गई है तो इस लिंक पर आप क्लिक करके भी detail जैंकारी प्राप्त कर सकते हैं यहां पर general instruction category वालों के लिए दी गई है how to apply के लिए आपको website पर जाना है वहां से application form fill करना है इसके अलावा किसी भी प्रकार की application form fill करने 77 issue जाती है तो यहां पर mobile number contact number दी गई है इस number से आपको direct contact कर लेना है बात कर लेना है यहां पर index second है जो qualification से related है और इसमें जो दिया गया है आपके qualification के इसाफ से detail जंकरी दी गई है इस तरह से यह detail जंकरी आपके आपके लिए सबसे मातपूर्ण कार का है अब मैं बताओं कि यह पद है teaching position में हैं लेकिंग कौन से पद हैं तो professor पद के लिए आवयदान आमंतरित है विभीन डिपार्ट्मेंट में और कास्मीर केंद्री विश्विदाले यानि Central University of Cosme में आवयदान आमंतरित के गया है जिसमें प्रोफेसर के विभीन बिशे में आवयदान आमंतरित है तो इसी तरह का update और नी वीडियो की जंकरी के लि जिससे कि आप डिए